हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मैथ का इम्पोर्टेंट सेशन, संख्या पद्धति Number System का पार्ट टू। पार्ट वन मैंने कवर करा चुकी हूँ, तो पार्ट टू कवर करेंगे। तो गाइस, जितने भी स्टूडेंट एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसमें प्रीवियस वाले क्वेश्चन भी कवर करेंगे और शॉर्ट क्वेश्चन। तो चलिए सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस और अस्सी तक का योग होगा। तो इसमें क्या करेंगे, क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इसमें कितने का अंतर होगा, इसमें अट्ठाईस और तीस में तीन का, और तीस और बत्तीस में तीन का, बत्तीस और चौंतीस में तीन का। ओके, तो इसमें आगे क्या करेंगे, अट्ठाईस और अस्सी, तो इसमें क्या कर लेंगे, ऐड करेंगे। तो एक सौ आठ बटे में दो रखेंगे। ओके, तो एक सौ आठ बटे में दो इंटू, तो इसमें क्या रखेंगे, अस्सी का आधा करेंगे, चालीस सम संख्या होगी, चालीस विषम संख्या होगी। ओके, तो आगे इसमें अट्ठाईस तक पूछा है, इसमें क्या है, सम संख्या। ओके, तो दो, चार, छः, आठ से कितना कहाँ तक जाएंगे, छब्बीस तक। ओके, तो इसमें छब्बीस तक जाएंगे। तो इसमें क्या करेंगे, छब्बीस का आधा करेंगे तो तेरह सम संख्या होगी और तेरह विषम संख्या होगी। ओके, तो इसमें सम संख्या लेना है। ओके, तो सम संख्या तेरह और चालीस है, तो चालीस माइनस तेरह करेंगे तो इसमें दस में से तीन गया सात और तीन में से एक गया कितना, दो। ओके, सत्ताईस, इसमें इसमें गुणा कर लेंगे सत्ताईस। ओके, तो इसमें सत्ताईस कट जाएगा कितने से, दो से, दो एक का दो और दो तिया छः, एक बचा पॉइंट जीरो लगेगा तो दो पंजे दस के तेरह पॉइंट पाँच। तो इसमें गुणा कर लेंगे, एक सौ आठ इंटू तेरह पॉइंट पाँच गुणा करेंगे कितना जाएगा, चौदह सौ अंठावन। के तो यही इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया।
तो फिर से समझाती हूँ। तो देखिए इसमें अंतर कितने का है, तीन का, इसमें भी तीन का, इसमें भी तीन का। ओके, तो अट्ठाईस और अस्सी ऐड कर लेंगे तो कितना जाएगा, एक सौ आठ बटे में क्या रखेंगे, दो इंटू, तो अस्सी का आधा करेंगे, चालीस सम संख्या होगी, चालीस विषम संख्या होगी। तो इसमें आगे इसमें क्या दिया है, अट्ठाईस तक दिया है, तो इसमें दो चार छः आठ से कहाँ तक जाएंगे, सम संख्या छब्बीस तक के। तो इसमें क्या करेंगे, छब्बीस तक जाएंगे तो छब्बीस का आधा करेंगे। ओके, तो इसमें तेरह सम संख्या होगी, तेरह विषम संख्या होगी, तो इसमें वैल्यू क्या है, सम संख्या। ओके, तो इसमें सम संख्या चालीस माइनस तेरह करेंगे तो इसमें दस में से तीन गया सात और तीन में से एक गया दो, सत्ताईस। तो इसमें गुणा कर लेंगे सत्ताईस से, तो इस सत्ताईस कट जाएगा दो से, कितने बार में, तेरह पॉइंट पाँच। ओके, तो इसमें गुणा करेंगे एक सौ आठ इंटू तेरह पॉइंट पाँच, तो इसमें कितना जाएगा, चौदह सौ अंठावन। ओके, तो इतना क्लियर हुआ सभी को, तो यही इसका राइट आंसर होगा। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको हल करने के लिए दी थी, तो इसका आंसर क्या आया, चौदह सौ अंठावन। ओके, तो जिसका भी चौदह सौ अंठावन आंसर आया है उनका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ तो नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक पाँच अंकों की संख्या तीन दो जीरो पाँच चार ग्यारह से विभाज्य है। यदि अंकों को बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो प्राप्त संख्या किस अंक से विभाजित होगी। तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया सवाल है। ओके, तो इसमें प्रीवियस वाले क्वेश्चन भी कवर करेंगे। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। ओके, तो ज़रूर से पूछे जाते हैं। तो हल करते हैं, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो एक पाँच अंकों की संख्या कितनी दी है, तीन दो जीरो पाँच के ग्यारह से विभाज्य है। तो इसमें क्या करेंगे, यदि अंकों को बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो इसमें जीरो दो तीन चार और पाँच के, तो प्राप्त संख्या किस अंक से विभाजित होगी? के तो इसमें 11 से विभाज्य पूछा है तो इसमें क्या करेंगे, जीरो को आगे ले जाएंगे उधर और दो जीरो तीन चार और पाँच। ओके, तो इसमें क्या दिया है, पाँच और पाँच, तो जीरो या पाँच हो तो ये संख्या ग्यारह से विभाजित होती है। ओके, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें पाँच इसका राइट आंसर होगा, तो डी नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें पाँच से विभाजित हो जाएगी ये वैल्यू। ओके, तो लास्ट में जीरो या पाँच हो तो इसमें पाँच से विभाजित होगी। ओके, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 16 से विभाज्य नहीं है? ओके, तो इसमें ऑप्शन में बताना है कि 16 से विभाज्य कौन सी वैल्यू नहीं है। ओके, तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया सवाल है। ओके, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो इसमें 16 से विभाज्य नहीं है, तो ऑप्शन में बताना है। तो इसमें 16 से विभाज्य ये वैल्यू हो जाएगी। ओके, तो ये वैल्यू अठारह हज़ार सोलह, तो ये वैल्यू भी 16 से विभाजित हो जाएगी। और सत्रह हज़ार सात सौ छिहत्तर, तो ये वैल्यू भी 16 से विभाजित हो जाएगी। और इसमें सोलह हज़ार आठ सौ छब्बीस, तो इसमें 16 से विभाजित नहीं होगी। ओके, तो इसमें क्या पूछा था, 16 से विभाज्य नहीं है, तो इसमें कौन सी वैल्यू नहीं है, सोलह हज़ार आठ सौ छब्बीस। ओके, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें ये तीनों वैल्यू ऑप्शन इसमें 16 से विभाज्य होगा और सोलह हज़ार आठ सौ छब्बीस डी नंबर इसका 16 से विभाजित नहीं होगा। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, किसी संख्या में सात से गुणा करके गुणनफल में सात जोड़ने पर प्राप्त संख्या यदि सत्रह से विभाज्य हो तो वह सबसे छोटी विभाज्य संख्या क्या है? ओके, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो हल करते हैं। तो इसमें किसी संख्या में सात से गुणा करके गुणनफल में, ओके, तो सात इंटू, तो इसमें यदि सत्रह से विभाज्य हो तो, तो इसमें सत्रह माइनस एक करेंगे और प्लस, तो इसमें सात जोड़ने पर प्राप्त संख्या के, तो इसमें सात जोड़ेंगे के, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें क्या करना है, सात इंटू सत्रह माइनस एक करेंगे तो कितना जाएगा इसमें सोलह प्लस सात के, तो इसमें सोलह इंटू सत सात करेंगे तो इसमें कितना जाएगा एक सौ बारह प्लस सात के, तो इसमें एक सौ बारह में सात जोड़ेंगे तो इसमें कितना जाएगा सात और दो नौ और ग्यारह के एक सौ उन्नीस के, तो यही इसका राइट आंसर बनेगा के। तो इतना सभी को समझ में आया। तो इसमें क्या करना है, किसी संख्या में सात से गुणा करके गुणनफल के, तो सात इंटू, तो इसमें यदि सत्रह से विभाज्य हो तो सत्रह माइनस एक प्लस सात जोड़ने पर प्राप्त संख्या होगी के, तो इसमें क्या करेंगे, सात इंटू सत्रह माइनस एक करेंगे तो सोलह प्लस सात के, तो इसमें क्या करेंगे, सात इंटू सोलह तो कितना जाएगा इसमें एक सौ बारह प्लस सात के, तो इसमें वह सबसे छोटी विभाज्य संख्या क्या होगी के, तो इसमें क्या करेंगे एक सौ बारह प्लस सात करेंगे तो कितना जाएगा एक सौ उन्नीस ओके, तो इसमें सबसे छोटी विभाज्य संख्या क्या होगी एक सौ उन्नीस ओके। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, यदि किसी संख्या का दो तिहाई उस संख्या के तीन चौथाई से बारह कम हो तो वह संख्या क्या है ओके। तो क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इसमें क्या पूछा है, यदि किसी संख्या का दो तिहाई के तो दो बटा तीन एक्स माइनस उस संख्या के तीन चौथाई से के, तो इसमें क्या करेंगे तीन बटा चार के, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें x बराबर बारह, तो इसमें x और x का गुणा करेंगे तो x बटे में तो चार तिया बारह बराबर, तो इसमें बारह। तो आगे इसमें क्या करेंगे, x बराबर बारह इंटू बारह के, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें क्या करेंगे, तो बारह इंटू बारह करेंगे तो कितना जाएगा? एक सौ चौवालीस। ओके, तो यही इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया। तो फिर से देखिए क्या करना है। तो इसमें यदि किसी संख्या का दो तिहाई के तो दो बटा तीन एक्स माइनस संख्या के तीन चौथाई से तीन बटा चार एक्स बराबर बारह कम हो तो ओके, तो इसमें क्या करेंगे, x इंटू एक्स करेंगे, x बटे में तीन इंटू चार बारह बराबर बारह। तो इसमें x बराबर बारह इंटू बारह करेंगे कितना जाएगा, एक सौ चौवालीस। ओके, तो यही इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, 28 के वर्ग को उस सबसे बड़ी संख्या से विभाजित किया जाता है तो जो 42 और 56 दोनों को पूर्णतः विभाजित कर सकती है, तो परिणाम क्या है? ओके, तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया सवाल है। ओके, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो हल करते हैं। तो इसमें क्या पूछा है, जो 42 और 56 दोनों को पूर्णतः विभाजित कर सकती है, तो इसका 42 और 56 का क्या लेंगे, एच सी एफ के। तो इसमें 42 और 56, तो इसमें क्या पूछा है, सबसे बड़ी संख्या, तो इसमें 14 के। तो इसमें 28 के वर्ग को के, तो 28 इंटू अट्ठाईस और बटे में क्या रखेंगे, 14। 28 कट जाएगा 14 से कितने बार में, दो बार में। तो इसमें 28 इंटू दो करेंगे तो कितना जाएगा इसमें, आठ दूनी सोलह का छः के। तो इसमें एक बचा, तो इसमें क्या करेंगे, दो दूनी चार और एक पाँच के छप्पन। तो यही इसका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन में ए नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया। तो फिर से समझाती हूँ। तो देखिए इसमें बयालीस और छप्पन दोनों को पूर्णतः विभाजित कर सकती है, तो इसमें इसका एच सी एफ ओके, तो बड़ी संख्या से विभाजित किया जाता है, तो इसमें कितना रखेंगे, चौदह।
अट्ठाईस के वर्ग को के उस सबसे बड़ी संख्या से विभाजित किया जाता है तो इसमें अट्ठाईस इंटू अट्ठाईस बटे में चौदह, अट्ठाईस कट जाएगा चौदह से दो बार में, ओके। तो इसमें अट्ठाईस इंटू दो करेंगे कितना जाएगा छप्पन, ओके। तो इसमें ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इतना क्लियर हुआ सभी को, तो नोट कर लीजिए। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलते हैं, ओके। तो जितने भी स्टूडेंट एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, ओके। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चार अभाज्य संख्याएं आरोही क्रम में व्यवस्थित है। प्रथम तीन संख्याओं का गुणनफल 255 और अंतिम तीन संख्याओं का गुणनफल 1955 है। सबसे बड़ी अभाज्य संख्या क्या है? ओके, तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया सवाल है। तो ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन दिल्ली पुलिस में बहुत बार पूछा गया सवाल है, ओके। तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा और कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। तो हल करते हैं। तो इसमें चार अभाज्य संख्याएं आरोही क्रम में व्यवस्थित है। प्रथम तीन संख्याओं का गुणनफल कितना है? 255, ओके। तो इसमें गुणनफल, तो इसमें अभाज्य क्या इसमें क्या होगी? तीन और कितना हो जाएगा? पाँच, ओके। तो इतना क्लियर हुआ। तो इसमें क्या करेंगे? पाँच तिया पंद्रह, तो इसमें क्या जाएगा? पाँच एक तिया पंद्रह, पंद्रह एक का पंद्रह, ओके। और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, सत्रह, ओके। तो इसमें आगे अंतिम तीन संख्याओं का गुणनफल, ओके, उन्नीस सौ पचपन दिया है, ओके। तो इसमें भी क्या करेंगे? दो वैल्यू इसमें जाएगी पाँच और सत्रह, ओके। तो इसमें सत्रह और इसमें क्या करेंगे? गुणा करेंगे तो कितना जाएगा इसमें तीन सौ पचासी के। तो आगे इसमें क्या कर लेंगे?
तो सत्रह दूनी चौंतीस के, सत्रह दूनी चौंतीस और सत्रह तिया इक्यावन के। तो इसमें क्या पूछा था, सबसे बड़ी अभाज्य संख्या क्या होगी? तो इसमें सबसे बड़ी अभाज्य संख्या क्या हो जाएगी इसमें तेईस के। तो यही इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो ऑप्शन में सी नंबर इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया सवाल है। ओके, तो ये क्वेश्चन दिल्ली पुलिस में बहुत बार पूछा गया सवाल है। तो इसमें क्या करना है, 255 के, तो अभाज्य संख्या क्या होगी, तीन और पाँच के। तो इसमें तीन इंटू पाँच करेंगे पंद्रह, पंद्रह एक कम पंद्रह और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच के सत्रह। तो इसमें क्या दिया है, उन्नीस सौ पचपन, तो इसमें दो वैल्यू वैसे ही आ जाएगी पाँच और सत्रह के। तो इसमें क्या करेंगे, सत्रह दूनी चौंतीस और सत्रह तिया इक्यावन, तो तेईस के। तो इसमें पाँच, सत्रह और तेईस, तो इसमें तीन वैल्यू का पूछा था, तो क्या आ जाएगा इसमें सबसे बड़ी अभाज्य संख्या तेईस, तो सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दिए गए युग्मों में से कौन सा युग्म असहभाज्य संख्या युग्म बनाता है? तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2023 में पूछा गया सवाल है। तो क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इसमें ऑप्शन में बताना है कि तीन से विभाज्य कौन सी वैल्यू है और कौन सी नहीं है। ओके, तो इसमें छत्तीस तीन से कट जाएगा और पंद्रह भी। ओके, तो ये तीन से विभाज्य है और नौ भी तीन से कट जाएगा और तिरसठ भी। ओके, तो ये भी तीन से विभाज्य है और इक्कीस भी कट जाएगा तीन से और बयालीस भी कट जाएगा। ओके, तो ये भी विभाज्य है और ग्यारह और इक्कीस, तो ये क्या है, अब सहभाज्य संख्या। ओके, तो इसमें ग्यारह और इक्कीस असहभाज्य संख्या युग्म बनाता है। ओके, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, तीन के प्रथम दस गुणजों का योग क्या होगा? ओके, तो क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इसमें तीन के प्रथम के तीन इंटू एक, तो तीन तीन इंटू कितना करेंगे इसमें दो, ओके, तो कितना जाएगा छः, ओके, तो इसमें कहाँ तक जाएंगे, तीन इंटू दस करेंगे तो कितना जाएगा तीस, ओके, तो इसमें तीस और तीन को क्या कर लेंगे, ऐड करेंगे, तैंतीस बटे में दो के इंटू, तो इसमें संख्या क्या रखेंगे दस, गुणजों का योग निकालेंगे, ओके, तो इसमें दस कट जाएगा दो से कितने बार में, पाँच बार में, ओके, तो इसमें तैंतीस इंटू पाँच करेंगे कितना जाएगा, पाँच तिया पंद्रह का पाँच, ओके, और कितना जाएगा इसमें पाँच तिया पंद्रह और एक कितना हो जाएगा सोलह, ओके, तो एक सौ पैंसठ इसका राइट आंसर बनेगा, ओके। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो फिर से देखिए क्या करना है, तीन के प्रथम दस गुणजों का योग, तो तीन इंटू एक तीन, तीन इंटू दो छः, तो इसमें तीन इंटू दस करेंगे कितना जाएगा तीस, ओके, तो इसमें तीन और तीस ऐड कर लेंगे, तो इसमें तैंतीस बटे में दो इंटू दस गुणजों का निकालेंगे, ओके, तो दस कट जाएगा दो से पाँच बार में, तैंतीस इंटू पाँच करेंगे तो कितना जाएगा एक सौ पैंसठ, ओके, तो यही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन सौ में शून्य की संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये क्वेश्चन एसएससी जीडी 2021 में पूछा गया सवाल है, ओके, तो ये क्वेश्चन कमेंट में बताना कि इसका आंसर क्या होगा। तो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.